दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि पेन की कैप में एक होल होता है? आखिर वह क्यों होता है? पेन के ढक्कन में होल होने का असल कारण आखिर क्या है? जी हाँ दोस्तों, स्वागत करते हैं एक बार फिर से आप सभी का इस वीडियो में। दोस्तों, पेन का इस्तेमाल आजकल हर कोई करता है और अक्सर आपने देखा होगा कि पेन की कैप पर एक होल बना होता है। और क्या आपने कभी सोचा है कि यह होल किस वजह से बना होता है? दोस्तों, लोगों का सोचना यह होता है कि यह होल इसलिए होता है ताकि इंक कभी सूख ना जाए, लेकिन शायद लोगों को यह सोचना गलत है। दोस्तों, पेन के दोनों छोरों पर होल सिर्फ सुरक्षा कारण की वजह से दिया जाता है। आपने देखा होगा कि बच्चे पेन का इस्तेमाल करते समय पेन की कैप को मुंह से चबाने लगते हैं और इस वजह से बच्चों में पेन की कैप को गले में अटकने का खतरा बना रहता है। और अगर कभी कोई बच्चा पेन की कैप को गलती से निगल लेता है तो उस बच्चे को पेन पर बने होल की वजह से ऑक्सीजन यानी सांस लेने में कोई दिक्कत नहीं होती है, जब तक कि उस बच्चे को कोई मेडिकल ट्रीटमेंट नहीं मिल जाता। दोस्तों, पेन के कैप पर होल बने होने का एक कारण यह भी है कि उसके अंदर ऑक्सीजन की प्रवाह बनी रहे और कार्बन डाइऑक्साइड के दबाव के कारण इंक बाहर की तरफ ना आए। दोस्तों, आपको यह जानकारी कैसे लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आपको आगे आने वाली हर एक वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। Thank you.